ये रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और रेस्क्यू ऑपरेशन हो गया है। और ये देखिए, सुरक्षित निकाल ली गई है नीरू। बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ा अपडेट हम आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं ndtv Rajasthan पर। कैसे 14 घंटे से जो नीरू को बचाने के लिए जंग चल रही थी, वो जंग जीत में तब्दील हो गई है। नीरू को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। मां ने पाइप से बने टनल में बच्ची से बात भी की थी, बहुत रो रही थी, आ, लेकिन आश्वस्त थी क्योंकि वो देख रही थी कि NDRF और SDRF की टीम जो है वो लगातार जारी है, वो लगातार अपना काम कर रही है। जंग जीत आ, आ, जंग में जीत हुई है NDRF SDRF की टीम में। टीम की ये आप लाइव तस्वीरें देख रहे हैं जहां पर नीरू जो बच्ची है उसको कैसे एंबुलेंस में बैठा कर रवाना किया जा रहा है, क्योंकि 14 घंटे से ज्यादा समय बीत गया और वो बच्ची वहीं पर फंसी हुई थी, तो उसे अब निकाल लिया गया है, सुरक्षित निकाल लिया गया है। बहुत बड़ी जीत NDRF, SDRF, सरकार, प्रशासन सबकी कि 14 घंटों के मशक्कत के बाद फाइनली अब नीरू खतरे से बाहर है। अब वो खुले हवा में सांस ले रही है। बोरवेल में गिर गई थी नीरू और उसको बचाने की जद्दोजहद में 14 घंटे बीत गए, 14 घंटे से ज्यादा का टीम समय बीत गया। ndtv Rajasthan आपको ताजा अपडेट्स हमेशा दे रही थी। कल 4 बजे से बोरवेल के पास 35 फीट गहरा गड्ढा खोदा गया, एक एल एन टी, 4 जेसीबी और 2 ट्रैक्टर की मदद ली गई और उसके बाद नीरू को सुरक्षित निकाल लिया गया।